NCP प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल पर ED ने कसा शिकंजा, मनी लॉन्ड्रिंग केस में पूछताछ के लिए बुलाया। आईएल और एफएस मामले में राज ठाकरे के बाद ED अब एनसीपी के महाराष्ट्र प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल को नोटिस थमा दिया है। ED ने पाटिल को शुक्रवार की सुबह 11 बजे तक ED कार्यालय में हाजिर होने को कहा है। महाराष्ट्र में प्रवर्तन निदेशालय ने एनसीपी के प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल को नोटिस थमा दिया है। उन्हें शुक्रवार को सुबह 11 बजे तक ED कार्यालय में हाजिर होने को कहा है। इस बार ED ने जयंत पाटिल को आईएल और एफएस मामले में नोटिस दिया है। इस मामले में ED राज ठाकरे से भी पूछताछ कर चुकी है। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट में shivsena का मामला चल ही रहा है और उसमें आज फैसले का दिन है, वहीं दूसरी ओर जयंत पाटिल को मिले नोटिस से महाराष्ट्र की राजनीति गर्म हो गई है। बता दें कि पिछले दिनों आईएल और एफएस में कथित तौर पर वित्तीय अनियमितताओं का मामला प्रकाश में आया था। इस मामले में ED मनी लॉन्ड्रिंग की जांच कर रही है। इस मामले में ED ने बुधवार को ही दो पूर्व ऑडिटर फर्मों बीएसआर एंड एसोसिएट्स और डेलॉयट हास्किंस एंड सेल्स के परिसर में दबिश दी थी। इन दोनों फर्मों पर ED का यह सर्च ऑपरेशन पीएमएलए के प्रावधान के तहत चलाया गया था। ED सूत्रों के मुताबिक इस सर्च ऑपरेशन के दौरान केंद्रीय एजेंसी ने कई कर्मचारियों से पूछताछ की और कुछ संदिग्ध दस्तावेजों को जब्त किया था। ED के सूत्रों के मुताबिक आईएल और एफएस में कथित तौर पर घोटाला और मनी लॉन्ड्रिंग का मामला साल 2019 में सामने आया था। मामला तूल पकड़ने के बाद स्थानीय स्तर पर जांच हुई और जांच में मिले तथ्यों के आधार पर साल 2019 में ही ED ने भी अपनी जांच शुरू कर दी थी। उस समय आईएल और एफएस ग्रुप की कंपनियां आईआरएल, आईटीएनएल के अलावा इन कंपनियों में तैनात अधिकारियों के खिलाफ दिल्ली पुलिस की आर्थिक अपराध शाखा ने केस दर्ज किया था। ED सूत्रों के मुताबिक इस मामले में कोहिनूर कंस्ट्रक्शन को दिए गए ED सूत्रों के मुताबिक इस मामले में कोहिनूर कंस्ट्रक्शन को दिए गए कर्ज के मामले में राज ठाकरे से पूछताछ हो चुकी है। वहीं अब जयंत पाटिल को तलब किया गया है। ED की इस कार्रवाई से महाराष्ट्र की राजनीति में भूचाल आ गया है। राजनीतिक जानकारों का मानना है कि उद्धव ठाकरे और एकनाथ शिंदे के भविष्य को लेकर सुप्रीम कोर्ट महत्वपूर्ण फैसला आ सकता है।